Hi everyone, welcome to Current Crunch. तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा UNIT 5 का chapter number 4 Food Science and Processing। जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, पहले मैं उनके लिए बता दूं कि मैं अपनी चैनल पे लेके आती हूं कोर्सेज आपके JKSSB supervisor exam के, जिसमें हमारा स्पेशलाइजेशन जो है ऑलमोस्ट कवर होने वाला है, बस 2-3 डेज मोर एंड ये हमारा कवर हो जाएगा। प्लस आपका जो जीके का पोर्शन है जिसमें करंटली हम कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये दो, अ, जो कोर्सेज हैं वो मैं अपने जीके वाला कंपोनेंट एंड आपका ये वाला कंपोनेंट स्पेशलाइजेशन वाला, ये मैं अपनी चैनल पे अपलोड करती हूँ। प्लस अगर आप यूपीएससी या स्टेट पीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं एंड आपका ऑप्शनल सोशियोलॉजी है, उसके लिए भी मैं, अ, ये वीडियोस लेके आती हूँ। तो लेकिन उसकी जो प्लेलिस्ट है वो नितिन सांगवान एसेंशियल सोशियोलॉजी नाम से है, वो भी आप वहाँ से देख सकते हैं। अगर आप एसएसबी के लिए प्रिपेयर करें तो आपको Nitin Sangwan essential sociology playlist देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। और ये मिस्टेक ऑफन मेरे स्टूडेंट्स करते हैं, वहाँ जाके फिर कमेंट करते हैं मैम ये क्या है वो क्या है। तो ये बात मैं आपको वीडियोस में कमेंट से बताती रहती हूँ कि वो आपकी प्लेलिस्ट नहीं है, आप प्लीज़ उस प्लेलिस्ट पे नहीं जाएं, just stick to your own playlist, ठीक है। तो इसमें हम डिस्कस करेंगे, जब हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद मैं वीडियोस कंटिन्यू रखूंगी स्पेशलाइजेशन के, आपकी MCQ सीरीज चलेगी एंड आपकी रिवीजन सीरीज चलेगी। इसमें तो हमने इन डिटेल सब कुछ डिस्कस किया हुआ है। रिवीजन सीरीज में हम क्या करेंगे, क्विकली जो हमने अभी तक पढ़ा है सारे यूनिट्स को वन बाय वन रिवाइज करेंगे, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, I don't know कि आप क्यों नहीं सब्सक्राइब करें, तो आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें इस वीडियो को एंड मुझे कमेंट से बताएं आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं। This is my profile, वो आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो without wasting much time start करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं पहले हमारे कीवर्ड से बच्चे जो Food Science, ठीक है। तो पहले हम साइंस देखते हैं। अगर हम बोले साइंस होता क्या है, साइंस बेसिकली एक तरीका है जिससे we understand the world around us, हमें दुनिया की समझ हो जाती है, ठीक है। और वो समझ बेसिकली आती कहाँ से है, क्योंकि हमारे अंदर क्यूरियोसिटी होती है कि ये कैसे काम कर रहा है, ये कैसे इवॉल्व हुआ है, ये अगर इतना इवॉल्व हो गया उसके बाद ये चीज़ ख़त्म क्यों हो गई। तो हमारे सारे जो ये क्वेश्चंस हैं इनको आंसर करता है साइंस। बेसिकली हमारी क्यूरियोसिटी को सेटल करता है एंड हमें हेल्प करता है हमारे इर्द गिर्द की दुनिया को समझने के लिए। जब हम Food Science की बात करेंगे तो साइंस को हमने पर्टिकुलर बनाया रिलेटेड टू your FOOD। अब जब हम FOOD की बात करेंगे, ये जो FOOD हमारे प्लेट पे है इसके अंदर क्या है, ठीक है, ये FOOD हमारे प्लेट तक कैसे पहुंचा, फाइन, एंड ये जो FOOD प्लेट पे है ये कब तक उस प्लेट पे रहेगा, ये खराब कब तक होगा, इसको हम प्रोटेक्ट कैसे कर सकते हैं ताकि हमें आज अगर इसको ना कंज्यूम करना हो, कल कंज्यूम करना हो, तो कितने टाइम तक हम इसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं, अगर प्रोटेक्ट करेंगे तो उसके क्या मेथड है। इस सब के पीछे जो भी आपकी इंफॉर्मेशन एनालिसिस जो भी इन्वॉल्व होता है उसको एक कलेक्टिव टर्म दिया हुआ है Food Science, ठीक है। तो अगर डेफिनेशन पे जाएं।
इसको आप बोल सकते हो a discipline in which biological and physical sciences and the engineering are used to study the nature of food, causes of their deterioration and principles underlying food processing. ठीक है, तो हम इसको बायोलॉजिकल भी बोलते हैं, फिजिकल साइंसेस भी एंड इंजीनियरिंग भी। बायोलॉजिकल इसलिए क्योंकि हमें देखना होता है कि हमारे फूड पे कौन से ऑर्गेनिजम्स एक्ट कर रहे हैं जिसकी वजह से फूड की कोई कंडीशन हो जाती है। ठीक है, हमें देखना होता है कौन से माइक्रोब्स इस पे एक्ट कर रहे हैं, आपके कौन से बैक्टीरिया वायरसेस वगैरह, वो सारे आपके बैक्टीरिया वायरसेस वगैरह, ठीक है, वो सारे कौन कौन से किस फूड पे एक्ट करके फूड का क्या हाल बनाते हैं। फिजिकल साइंसेज में आपका फिजिक्स एंड केमिस्ट्री दोनों पार्ट आ जाती है फूड को लेके। ठीक है, फिजिक्स हुआ जब हम बॉईल करेंगे किसी चीज़ को, फिजिक्स कैसे इन्वॉल्व हो गई इसके एनालिसिस में, हमने किसी चीज़ को बॉईल किया, बॉईल करने में क्या हुआ, हीट ट्रांसफर हो गई, ठीक है, वो सारी चीज़ें, वो आपका फिजिक्स का पार्ट आ गया। केमिस्ट्री का क्या पार्ट आ गया इसमें, हम देखते हैं कौन सी रिएक्शंस होती हैं हमारे फूड पे। आप देखो, आप एप्पल काटो हाफ, ठीक है, उसके बाद वो हाफ आप थोड़ी देर के लिए हवा में ऐसी प्लेट पे रखो तो उसका कलर चेंज होना शुरू हो जाता है, तो उसकी हम क्या बोलते हैं, ऑक्सीडाइज हो गया है। तो वो कौन सी रिएक्शन उन चीज़ों में इन्वॉल्व होती हैं, वो आपके केमिस्ट्री का पार्ट है। इसीलिए इसको physical sciences, biological and engineering भी बोला जाता है, क्योंकि फूड कहाँ से आया, कैसे ग्रो हुआ, फिर वो प्रोसेसिंग सारी कैसे हुई, क्या टेक्निक्स इसमें इन्वॉल्व थी और आप तक कैसे पहुंचा, उस सब प्रोसेस को हम इंजीनियरिंग बोलते हैं। ठीक है, तो इसीलिए फूड साइंस में क्या आता है, आपका बायोलॉजिकल पार्ट भी आ गया, किन माइक्रोब्स ने एक्ट किया, आपके फिजिक्स केमिस्ट्री वाला पार्ट भी आ गया जिसको हम फिजिकल साइंसेस बोलते हैं, एंड फाइनली आपकी इंजीनियरिंग जो बताता है कि फूड आपके प्लेट तक कैसे आया। इन सब चीज़ों को, इन सब चीज़ों की नॉलेज को, इन सब चीज़ों के साइंस को हम यूटिलाइज करते हैं स्टडी करने के लिए, नेचर क्या है फूड का, वो ख़राब क्यों होता है एंड हम उसको कैसे प्रोसेसिंग करके फर्दर उसकी वैल्यू को इंक्रीज कर सकते हैं या उसकी लाइफ को इंक्रीज कर सकते हैं या उसके NUTRITION को इंक्रीज कर सकते हैं। तो इन सारे प्रोसेसेस को, इन सारे जो चीज़ें हो रही हैं, काम हो रहे हैं, एनालिसिस हो रहा है, इसको हम आ, करते हैं डिनोट एक टर्म से जिसको हम बोलते हैं फूड साइंस। ठीक है, तो आप बोल सकते हो डील करता है with the acquisition of new knowledge to elucidate the course of reaction और changes occurring in the food. इसमें आपकी नई नॉलेज, नई टेक्निक्स भी इन्वॉल्व होती हैं कि क्या, कौन सी टेक्निक्स आप यूटिलाइज कर सकते हो, जो सारी चीज़ें मैंने अभी आपको बताई उनको समझने के लिए, या ट्रेडिशनली कौन सी मेथड्स जो है, ट्रेडिशनली कौन से मेथड्स यूज होते थे जो हम फ्यूचर में भी कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। एंड जब हम इस सारे चीज़ों को यूटिलाइज करते हैं, उसका कोई एप्लीकेशन पार्ट होता है, ये हम किसी चीज़ के लिए कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल हमें पता है अगर हम एक जैम बनाते हैं जो कि एक प्रोसेस्ड फूड है, ठीक है, वो जैम बनाते हैं, वो काफ़ी टाइम तक जो है उसकी लाइफ रहती है, फाइन। दैट मीन्स हमने जो नॉलेज यहाँ से गेन की है फूड साइंस से, उसको हम कहीं पे अप्लाई कर रहे हैं कोई एक टेक्निक के साथ, तो वो आपका फूड टेक्नोलॉजी होता है। ऑल्दो ये आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है, but for the sake of definition मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया है। तो ये Is application of food science to the selection, preservation, processing, packaging, distribution and use of safe, nutritious and wholesome food. ये सारी चीज़ का अप्लाई करना वो हमारा फूड टेक्नोलॉजी आता है, ठीक है। जो फूड साइंस है डिस्टिंक्ट फील्ड है और इसमें क्या क्या चीज़ें आती हैं, application of basic sciences such as chemistry, physics, मैंने आपको बताया, क्यूलिनरी आर्ट्स भी इसमें आता है, that is your skills and your techniques जो कुकिंग वगैरह के लिए यूज होती हैं, ठीक है। एग्रोनॉमिक्स वाला पार्ट भी आता है, इस ये रिलेटेड है आपके एग्रीकल्चर प्लांट्स से, एग्रीकल्चर प्लांट्स एंड एनवायरनमेंट, उस चीज़ से रिलेटेड है। And microbiology is related to microbes, जैसे आपके बैक्टीरिया हो गए, वायरस, एल्गे, फंगाई वगैरह, ठीक है। जैसे ब्रॉड डिसिप्लिन जिसमें आपका सारा आता है, मैंने कहा स्टार्टिंग से लेकर हार्वेस्ट जब आप करते हो, आप क्रॉप प्लांट्स वगैरह कट करना स्टार्ट कर देते हो, उनको एक्यूमुलेट करते हो, फिर उनको सीड्स अलग करते हो क्रॉप प्लांट्स से, ठीक है, वहाँ से लेकर फाइनली आप जो कुक करते हो, पकाते जो हो एंड जो आप कंज्यूम करते हो, वो सारा फूड साइंसेस के अंडर आता है, ठीक है। आपकी हार्वेस्टिंग या स्लॉटरिंग अगर आप नॉन वेजिटेरियन की बात कर रहे हो, एंडिंग विद कुकिंग, फाइनली क्या होता है उसका end result cook, and last में क्या होता है जो आप कंज्यूम करते हो, तो कंजम्पशन के का क्या मतलब हुआ, आपकी हेल्थ पे क्या असर पड़ेगा, वो भी कहीं ना कहीं related to your food science है, ठीक है। तो यहाँ पे भी वही चीज़ लिखी हुई है, अलग फॉर्म ऑफ डेफिनेशन है। इसमें मैं अलग फॉर्म ऑफ डेफिनेशंस क्यों इंक्लूड किए हैं, ताकि अगर कीवर्ड थोड़ा इधर उधर का कुछ हो जाए, आपको एग्रोनॉमिक्स कहीं पे लिखा हो, माइक्रोबायोलॉजी कहीं पे लिखा हो, तो आपको ये क्लियर रहे कि ये भी आपके फूड साइंस का पार्ट है। तो साइंस ऑफ फूड में क्या आ गया, पहले फूड कॉम्पोजिशन के फूड में क्या क्या चीज़ें हैं, फूड प्रिपरेशन, हम कैसे फूड प्रिपेयर कर रहे हैं और हमारा कौन सा तरीका है फूड प्रिपेयर करने का जिससे न्यूट्रिएंट्स जो है, न्यूट्रिशनल कंपोनेंट है फूड का, उस पर क्या असर पड़ता है, फूड प्रोसेसिंग क्या हो रही है सारी, वो हमारा नेक्स्ट टॉपिक हमें पढ़ना है डिटेल में। हम फूड को प्रिजर्व कैसे कर सकते हैं, हम फूड को यूजुअली प्रिजर्व करते हैं ताकि उनकी न्यूट्रिशनल वैल्यू जो है वो सही रहे, इंटैक्ट रहे, या उनकी जो शेल्फ लाइफ है, दैट मीन्स कब तक वो फूड ख़राब नहीं हो जाएगा, हम उस शेल्फ लाइफ को इंक्रीज कर सकें। एंड फाइनली इसमें ये चीज़ भी आती है कि इस सब चीज़ों का इफेक्ट क्या रहता है आपके ह्यूमन हेल्थ। तो हम देखते हैं कुछ टाइप्स ऑफ फूड साइंसेस। तो हमारे पास कुछ टाइप्स हैं। पहले हो गया आपका फूड केमिस्ट्री। फूड केमिस्ट्री क्या कहता है कि हमें फूड साइंस में अंडरस्टैंड करना ज़रूरी है molecular structure of the food जो हम कंज्यूम करते हैं, क्योंकि वो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर जो है हमें काफ़ी चीज़ों में हेल्प करता है। वो डिटरमिन करेगा जो हम फूड खाते हैं उसका न्यूट्रिशनल कंपोनेंट कैसा है, वो कितनी एनर्जी बॉडी में प्रोवाइड करेगा, ठीक है। अगर मैं आपको एग्जांपल लेके बताऊं, हमें पता है ग्लूकोज जो है वो प्राइमरी सोर्स ऑफ एनर्जी है हमारी बॉडी के लिए, ये मैंने आपको बताया था लास्ट लेक्चर में भी, अगर आपको याद होगा। तो ग्लूकोज का कुछ मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर होगा, इसकी molecular formula C six H twelve O six है, ठीक है। साइंस स्टूडेंट्स मुझे यहाँ पे करेक्ट कर सकते हैं, इसका कुछ मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर ऐसा है।
C H two O H O H H H O H H O H H O H कुछ ऐसा इसका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है, ठीक है। आपको बताने का क्या मतलब आपको याद नहीं रखना है कि ये मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर जो है ये डिटरमिन करता है साइंटिस्ट को कि जो ग्लूकोज है उसका क्या टेक्सचर, न्यूट्रिशनल वैल्यू रहेगा, ठीक है। एंड एक इंपॉर्टेंट चीज़ हमें पता है कि ये जो ग्लूकोज है ये हमारे ब्लड स्ट्रीम में जाता है, ठीक है। तो इस मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर से ये पता चलता है कि ये कितना जल्दी जो है एब्जॉर्ब हो सकता है हमारे ब्लड स्ट्रीम में आफ्टर डाइजेशन, ठीक है। तो कितनी जल्दी हमें कैसे अमाउंट ऑफ एनर्जी प्रोवाइड होगी, तो इसको बोलते हैं फूड केमिस्ट्री, जो टाइप ऑफ आपका फूड साइंस है। फूड इंजीनियरिंग होता है वो सारा प्रोसेसेस, ठीक है, जो मैंने आपको अभी तक बताया कैसे करके जो फूड है स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपके सामने आता है, जिसमें हमारी पैकेजिंग, उनको कैसे प्रिजर्व करते हैं, फ्रेशनेस इनटू इंग्रेडिएंट्स कैसे मेंटेन रखनी होती है, वो सारा आता है फूड इंजीनियरिंग का पार्ट। फूड माइक्रोबायोलॉजी होता है जिसमें हम देखते हैं जो माइक्रोब्स हैं, पैथोजेंस हैं या बाकी micro organisms present in the food, उनका क्या असर पड़ता है आपके फूड पे। इसमें आपके माइक्रोब्स में आपके बैक्टीरिया एंड आपके फंगई, वायरस वगैरह आते हैं, ठीक है। फिर सेंसरी एनालिसिस ऑफ फूड, ये भी टाइप है आपके फूड साइंस का। इसमें क्या करते हैं हम सेंसेस से एनालाइज करते हैं फूड को। फॉर एग्जाम्पल आप टेस्ट करो कितना सॉल्ट है, कोई फूड कितना बिटर है, ठीक है, कड़वा कितना है या खट्टा मीठा कैसा है, टच से आप देख सकते हो, टेक्सचर हार्ड सॉफ्ट, या स्मेल से एनालाइज कर सकते हो, साउंड से, देखने से तो करोगे ही, साउंड से अगर आप चिप्स का पैकेट खोलो वो चिप्स खाओ, चाहे आपने उसको नहीं देखा हो ना पढ़ा हो कि वो फ्रेश है कि नहीं, लेकिन उसकी क्रिस्पीनेस की आवाज़ जो है, आवाज़ कितनी क्रिस्प है उससे आपको पता चल जाएगा फ्रेश है कि नहीं। तो हमारे पास सेंसरी केमिस्ट्स होते हैं स्पेशली जो ये काम करते हैं। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये आपके फूड साइंस के अंदर आती हैं। फिर फूड साइंस हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये इन्हांस करता है फूड सेफ्टी को। कैसे? क्योंकि हमें पता है safety and quality of the food अभी मेंटेन रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड खासकर इसलिए भी है क्योंकि टेम्परेचर जो है अर्थ का वो बढ़ रहा है। ज़्यादा टेम्परेचर मीन ज़्यादा माइक्रोब्स जो है वो प्रोड्यूस, उनकी प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाती है एंड वो ज़्यादा आपके फूड पे एक्ट करके उसको ख़राब कर सकते हैं। इसकी वजह से फूड बॉर्न इलनेस जो बीमारियां वगैरह वो फैलने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। इसीलिए जब फूड साइंस हम समझेंगे तो ही हम समझेंगे कि हमारे पास क्या प्रिजर्वेशन टेक्निक्स हैं, ठीक है। तो वो हमें हेल्प करेगा इन्हांस रिड्यूस करने के लिए आउटब्रेक ऑफ जो खाने की वजह से इलनेसेस होती हैं, इम्प्रूव करेगा फूड की शेल्फ लाइफ, दैट मीन्स कब तक वो जो फूड है वो आपका फ्रेश रहता है, एंड सेफ पैकेजिंग कैसी है किस टाइप ऑफ फूड के लिए। उन सारी चीज़ों के लिए हमें काफ़ी चीज़ें जो है फूड के रिगार्डिंग वो समझना ज़रूरी है। फाइन, जैसे हमारा मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर मैंने अभी कहा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है समझना फूड का, उससे हमें काफ़ी चीज़ें क्लियर हो सकती हैं। वो हमें नहीं क्लियर करनी है, साइंटिस्ट को क्लियर करनी है। जब साइंटिस्ट को ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी तो ऑटोमेटिकली फूड सेफ्टी जो है वो इन्हांस हो जाएगी। ये इम्प्रूव करता है फूड साइंस न्यूट्रिशनल क्वालिटी।
ठीक है, using the science of food हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं nutrients that we need and how to enhance foods to meet those dietary needs. ठीक है, तो Food Science हमें बताएगा कि किस, अ, FOOD में कितना न्यूट्रिएंट है, हमें कितने की ज़रूरत है, ठीक है, एंड हमें नीड कितने की है, एंड ये भी बताएगा कि जो ऑलरेडी एक FOOD आपके पास आता है क्या उसमें कोई और चीज़ हमें इंजेक्ट करने की ज़रूरत है, जैसे आयरन या folic acid bread and cereal में ऐड किया गया था पहले, ये यूएस की बात है, क्योंकि उसमें इन दो चीज़ों की कमी देखी गई थी। यहाँ पे मैं आपको एक इंडिया की एग्जाम्पल भी दूंगी। एक प्रोसेस होता है राइस फोर्टिफिकेशन, जो यहाँ पे भी हुआ था। आपने बीच में अफवाह सुनी होगी, कश्मीर में अफवाह काफ़ी फैली हुई थी कि हमें प्लास्टिक राइस दे रहे हैं, इनको हमें गवर्नमेंट मारने की कोशिश कर रही है, है ना। एक बार ये आया था प्लास्टिक राइस वाला, यहाँ पे अफवाह फैली थी, आपने देखा भी होगा, थोड़ा प्लास्टिक फॉर्म में जो राइस है वो शक्ल का प्लास्टिक लगता है। वो बेसिकली प्लास्टिक नहीं है, ये एक रिसर्च ने कहा था कि लोगों में यहाँ पे एनीमिया और भी माल NUTRITION वगैरह जैसी प्रॉब्लम हो गई थी, तो वो जो राइस है उसमें इंजेक्ट किया गया था आपका, अ, आयरन, I guess, मुझे पूरा याद नहीं है, vitamin B twelve and folic acid शायद, यही कुछ चीज़ें जो है उस राइस में इंजेक्ट की गई थी, जिसकी वजह से उसकी शक्ल थोड़ी वो हार्ड हो गया था, राई प्लास्टिक जैसा वो विजिबल था। लेकिन वो प्लास्टिक राइस वो ऐसा नहीं था, वो कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं थी, वो ये चीज़ें चावलों में इंजेक्ट करी थी। तो ये चीज़ें उसमें इंजेक्ट करनी है, किस चीज़ की कमी है, उसमें क्या इम्प्रूव लाना है चावलों का, ये सारा एक बेनिफिट है जो हमें Food Science ने दिया है। तो हम बोल सकते हैं न्यूट्रिशनल क्वालिटी इंप्रूव करने का काम भी कौन कर रहा है, आपका Food Science की नॉलेज। एक्सटेंडिंग शेल्फ लाइफ, क्योंकि हम प्रिजर्व करते हैं FOOD को थ्रू फर्मेंटेशन, कैनिंग, कूलिंग वगैरह, ये हमें आगे पढ़ना है। इन सब चीज़ों से क्या हो जाता है, FOOD की शेल्फ लाइफ होती है वो इंक्रीज हो जाती है। By using science and technology हम एक्सटेंड कर सकते हैं shelf life of foods that are often wasted. अगर आप को कोई चीज़ ज़्यादा टाइम तक प्रिवेंट करनी होगी, आप कैसे उसको प्रिवेंट कर सकते हो, तो वो सारा इसमें आ जाता है, ठीक है। Innovating culinary experiences. The abundance of products available to consumers is thanks to the sensory chemist, chemist and food engineers, जो क्या करते हैं, वो ट्रांसफॉर्म करते हैं रॉ इंग्रेडिएंट्स को into the foods that we see on the shelves, ठीक है। हम क्या देखते हैं, हम पैकेज्ड फूड्स देखते हैं, चाहे वो ऑर्गेनिक से वे से आए हों, किसी और तरीके से आए हों, पर हमारे सामने जब हम मार्केट जाते हैं तो शेल्फ पे इतने सारे फूड्स होते हैं जिनके रॉ इंग्रेडिएंट्स जो हो वो हम कंज्यूम नहीं कर सकते, हमें एक प्रोसेस्ड फॉर्म में FOOD सामने मिलता है, ठीक है। तो वो किस किस तरीके से हो सकता है, एक रॉ मटेरियल को आप कितने तरीकों से एक नए तरीके की डिश उससे बना, एक नए तरीके का जो प्रोसेस्ड FOOD है उस रॉ मटेरियल से बना सकोगे, वो आपका आता है आपके कितने culinary experience, that mean skill और टेक्निक्स आपको पता है नई नई चीज़ें इनोवेट करने की। तो ग्रेट एग्जाम्पल आप इसकी कॉफ़ी देख सकते हो, ठीक है। अगर ये सारी चीज़ें नहीं होती, इनोवेटिव क्यूलिनरी एक्सपीरियंसेस, नई स्किल्स और टेक्निक्स लोगों को नहीं पता होते हैं कैसे यूज़ करने हैं, तो आप कभी कॉफ़ी कंज्यूम कर पाते? कॉफ़ी ग्रो होती है बहुत ही एक्सट्रीम टेम्परेचर जहाँ हो, उन एरियाज में जो इक्वेटर के नज़दीक होते हैं, ठीक है। तो वहाँ तो आप यहाँ पे बैठ के नॉर्थ में हिमालयाज के बीच में बैठ के कॉफ़ी कैसे कंज्यूम करते, अगर ये सारी चीज़ें जो हैं वो लोगों के पास वो नॉलेज स्किल नहीं होते आप तक वो कॉफ़ी एक बॉटल में पहुँचाने के, नहीं तो कॉफ़ी बीन्स इक्वेटर के एरियाज में ग्रो करते हैं, ठीक है, वो आप तक कैसे पहुँचते? तो वो आप तक पहुँच रहे हैं, ये भी Food Science का ही एक एडवांटेज है हमारे पास। एड्रेसिंग ग्लोबल फूड चैलेंजेस, तो इससे हम क्या कर सकते हैं, इस सारी नॉलेज से हम क्रिएट कर सकते हैं affordable nutritional food options in undeserved unreserved area, underserved area, sorry मैंने सोचा मैंने अनडिजर्व्ड कैसे आ गया ये। क्रिएट करना affordable nutritional food options underserved areas में, such as those in the urban food deserts. Urban food desert क्या होते हैं? वो अर्बन एरियाज बीच में जहाँ पे फूड अवेलेबिलिटी जो है, न्यूट्रिशनल फूड वगैरह वो एक्सेस इजीली एक्सेसिबल नहीं होता है उनकी लोकेशन की वजह से, तो उनको अर्बन फूड डेजर्ट बोला जाता है। तो ऐसे कम्युनिटीज़ को एम्पावर करना और उनको एंगेज करवाना अर्बन फार्मिंग में, मतलब अर्बन और सबअर्बन एरियाज जहाँ पे थोड़ा बहुत वो खुद से जो है क्रॉप्स को ग्रो वगैरह, रेज, हार्वेस्ट वो सब चीज़ें कर सके, उसको अर्बन फार्मिंग बोला जाता है। तो इन सब चीज़ों से हम क्या कर सकते हैं, अगर हमें ये सारी नॉलेज होगी, दैट मीन्स अगर हमारे पास Food Science की इतनी नॉलेज होगी तो जो ग्लोबली फूड शॉर्टेज होती है या फूड चैलेंजेस होती है उसको हम एड्रेस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है कुछ एडवांटेजेस। जैसे अगर एग्जाम में आ जाए कि Food Science से क्या-क्या हो सकता है, तो इन्हांस करो फूड सेफ्टी को, न्यूट्रिशनल क्वालिटी इंप्रूव कर सकते हैं। इसमें आप वो राइस, प्लास्टिक राइस की एग्जांपल भी याद रखोगे तो बाकी सारी चीज़ें याद आ जाएंगी। शेल्फ लाइफ एक्सटेंड करना, innovate, innovating culinary experiences, coffee की एग्जांपल, एंड एड्रेस करना ग्लोबल ये challenges, food challenges. And second one last one is managing food allergies and sensitivities. हमें पता है कई लोग होते हैं वो लैक्टोज इंटॉलरेंट होते हैं, लैक्टोज इंटॉलरेंट, तो उनको जो मिल्क चाहिए होता है उनको लैक्टोज फ्री मिल्क चाहिए होता है, ठीक है। वो लैक्टोज फ्री मिल्क आना मतलब आपकी ज- अंदर आप लैक्टोज इंटॉलरेंट हो, दैट मीन्स एक एलर्जी हो जाती है अगर आप लैक्टोज वाली चीज़ें कंज्यूम करते हो, तो आपको लैक्टोज फ्री मिल्क की ज़रूरत है। तो वो सारी चीज़ें कहाँ से आएंगी? वो Food Science की नॉलेज से आएंगी एंड बाद में उस पर टेक्नोलॉजी अप्लाई करके उस नॉलेज पे, ठीक है। एंड अगर ग्लूटेन फ्री ब्रेड चाहिए हमें, ग्लूटेन फ्री खाना हम खाते हैं जो आपके एक्टर्स एक्ट्रेसेस बोल रहे होते हैं ग्लूटेन फ्री खाओ, ठीक है, तो वो ग्लूटेन फ्री कहाँ से आएगा? वो भी आपके Food Science की बेसिक नॉलेज से ही आएगा। तो Food Science हेल्प करता है आइडेंटिफाई करने के लिए एलर्जेंस को and create safe options for those with dietary restrictions. तो for example lactose free milk allows people who are lactose intolerant to enjoy cow's milk, वो उसको लैक्टोज फ्री बनाते हैं ट्रीटमेंट से। Food Science also brought us gluten free bread and plant based imitation meat products, ठीक है। प्लांट बेस्ड मीट प्रोडक्ट्स भी इसकी एक लेबोरेटरी बनी है जिसमें प्लांट बेस्ड मीट प्रोडक्ट्स आप बना सकते हो। कैसे वो हमें यहाँ पे दे, नहीं देखना है, अगर कोई वैसे इंटरेस्टेड है इस चीज़ में तो यूट्यूब पे आपको काफ़ी सारे इसके रिगार्डिंग वीडियोस मिल जाएंगे।
आगे देखते हैं FOOD PROCESSING. तो FOOD PROCESSING बेसिकली क्या होता है, ये एक सेट ऑफ मेथड या टेक्निक है जो हम यूज करते हैं हमारे रॉ इंग्रेडिएंट्स पे, जो रॉ इंग्रेडिएंट्स होते हैं, ठीक है, उन पे हम कुछ टेक्निक्स वगैरह यूज करेंगे एंड उनको हम एक फिनिश्ड प्रोडक्ट में ट्रांसफॉर्म करते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके पास रॉ इंग्रेडिएंट्स क्या होते हैं, जैसे आप कहीं पे उगा रहे हो, आप वीट उगा रहे हो कहीं पे, फाइन, एंड then आपको मार्केट में क्या मिलता है, आपको मार्केट में एक ब्रेड मिलती है जो आपको एक पैकेज फॉर्म में मिलती है, तो वो एक फिनिश्ड प्रोडक्ट है उसका। या आपको रॉ इंग्रेडिएंट से एक अनफिनिश्ड या सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट भी मिल सकता है, सेमी फिनिश्ड, अनफिनिश्ड नहीं, सेमी फिनिश्ड। जैसे फॉर एग्जांपल कई जगह मार्केट्स में आपको डो मिलेगा, सिर्फ डो अवेलेबल होगा, फिर आपकी मर्जी आप उसे ब्रेड बनाओ, पेस्ट्री बनाओ, केक बनाओ, जो मर्जी वो बनाओ, ठीक है। तो वो रॉ मटेरियल को कैसे आप ट्रांसफॉर्म करोगे एक फिनिश्ड या सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट में, कौन से मेथड्स एंड टेक्निक्स यूज कर, करोगे, वो है part of your FOOD PROCESSING। तो FOOD PROCESSING में हमें ज़रूरत क्या होती है, हमारे पास गुड क्वालिटी रॉ मटेरियल होना चाहिए, चाहे वो प्लांट का हो या एनिमल सोर्स का हो, उसको बाद में आप कन्वर्ट कर सकते हो एक अट्रैक्टिव मार्केटेबल, मतलब जो आप ट्रांसपोर्ट कर सका, कर सको एक जगह से दूसरी जगह, एंड ऑफ्टन जिसकी शेल्फ लाइफ लॉन्ग होगी वैसे FOOD प्रोडक्ट में, फाइन। तो इसमें हार्वेस्ट साइट से कैसे चीज़ आती है, बाद में पैकेजिंग कैसी होती है उसकी, मर्चेंडाइज दैट मीन्स वो कैसे ट्रांसपोर्ट होके कहीं पे पहुँच जाता है, वो सारी चीज़ें इसमें FOOD PROCESSING में आती हैं। It involves the application of scientific principles to slow down or stop the natural process of food decay. तो बेसिकली इसमें क्या होता है, इसमें कुछ प्रिंसिपल्स हम यूज करते हैं स्लो डाउन करने के लिए, अगर कोई नेचुरल प्रोडक्ट है वो कैसे हम लंबे टाइम तक सेव उसको कर सकते हैं, हम कैसे फूड डिके मतलब खाने के खराब होने को कैसे हम रोक सकते हैं। अगर मीट है आपके पास, वो मीट कब तक फ्रेश रहेगा, ठीक है, वो सड़ जाएगा कुछ टाइम में अगर आप उसको यूज नहीं करोगे। तो उस मीट की शेल्फ लाइफ को हम कैसे इंक्रीज करेंगे कि वो जल्दी खराब ना हो, वो सारी चीज़ें आपके FOOD PROCESSING में आएँगी। तो इनका रिलेशन क्या हुआ FOOD SCIENCE और FOOD PROCESSING का? FOOD SCIENCE में आप चीज़ें सीख रहे हो एंड Processing and technology में आप उन चीज़ों को अप्लाई कर रहे हो, सिंपल। द टर्म PROCESSING जो है ये काफ़ी ब्रॉड है एंड इसमें काफ़ी टेक्निक्स आती हैं like threshing, dehusking, polishing, grinding in case of food grains, जो आपकी प्राइमरी PROCESSING मेथड्स हैं। जैसे आप क्या करते हो, पहले आपने हार्वेस्ट किया, आपने वो सारे जो क्रॉप प्लांट्स वगैरह है वो काटे, उनको एक जगह इकट्ठा किया, फिर उनकी थ्रेशिंग की। थ्रेशिंग में क्या करते हो आप, वो क्रॉप प्लांट्स देखा होगा आपने कभी, उनको सीड्स कैसे अलग किए जाते हैं, उनको ऐसे पटक के, या तो मशीन्स भी आती हैं थ्रेशिंग की, या तो ऐसे उनको पटक के आप उनके सीड्स अलग करते हो क्रॉप प्लांट्स के, फिर उनको हस्क से रिमूव करते हो, फिर उनकी फाइनल एक फिनिशिंग करते हो पॉलिशिंग से, फिर जो सीड होता है उसको ग्राइंड करते हो ग्राइंडिंग मशीन्स में। ये सारी चीज़ें प्राइमरी PROCESSING, ये भी PROCESSING का पार्ट है। Secondly, preliminary operations like cleaning, washing, sorting, grading, peeling, blanching and cutting in case of fruits and vegetables. तो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स में कैसे तरीके के ऑपरेशंस होते हैं, उनको क्लीन करना, वॉश करना, सॉर्ट करना, मतलब अलग-अलग करोगे कौन-कौन सा फ्रूट है अलग कैटेगरी का, फिर ग्रेड करोगे उनको टेस्ट, शेप, साइज के हिसाब से इकट्ठे रखोगे, पीलिंग करना, उनका स्किन रिमूव करना, ब्लांचिंग होता है आप किसी चीज़ को ब्लांच करो, दैट मीन्स आप उसको एक गर्म इसमें डिप करो गर्म पानी में या स्टीम में, जल्दी निकालो, फिर उसको कोल्ड करना करो उसको, ठीक है, उस प्रोडक्ट को, उस आइटम को, तो उससे भी उसकी प्रिजर्वेशन थोड़ी रहती है। And cutting in case of fruits and vegetables, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये भी आपके Processing में आती हैं। And others to produce secondary processed products like bread, biscuit, confectionery, dehydrated and canned products like jam, jellies, pickles, sauces, frozen meals वगैरह। ये सारे ऑपरेशंस भी किसके पार्ट हैं आपके Food Processing के। तो this diverse range of operation means that majority of foods जो है they are processed in one way और the other before being consumed. आप सीधे खेतों में जाके वो क्रॉप्स जो है, क्रॉप प्लांट्स है, वो तो नहीं कंज्यूम करते ना, उनको प्राइमरी Processing की भी ज़रूरत है और कुछ जैसे फ्रूट्स और वेजिटेबल जो मार्केट में आते हैं उनको कुछ प्रिलिमिनरी ऑपरेशन की ज़रूरत है, जैसे उनको clean, wash, sort, grade, peeling, blanching, cutting, ये सारी करनी होती है। फाइन। एंड जो आपके सेकेंडरी प्रोसेस्ड प्रोडक्ट्स हैं जैसे मार्केट में आपको मिलते हैं ब्रेड, बिस्किट वगैरह, ये भी कई ऑपरेशन से, कई टेक्निक से गुजर के आपके सामने एक फिनिश्ड प्रोडक्ट आया होता है। That means हर जो मेजोरिटी ऑफ FOOD है इन वन वे और द अदर वो किसी ना किसी तरीके से प्रोसेस हुआ है, चाहे वो प्राइमरी Processing हो या सेकेंडरी Processing हो, ठीक। अब एम्स क्या है, हम क्यों करते हैं Food Processing? प्रिजर्व करने के लिए nutritive quality of FOOD by preventing them from spoilage, ताकि वो जल्दी खराब ना हो और उनके अंदर का जो NUTRITION है वो प्रिजर्व्ड रहे। अगर आप खाना बाहर रखोगे तो उस पर क्या माइक्रोब्स वगैरह एक्ट करेंगे उस पर, ठीक है, तो वो माइक्रोब्स उस खाने को क्या करेंगे, स्पॉइल करेंगे, तो उसका NUTRITION खत्म हो जाएगा। वो चीज़ ना हो इस वजह से आप क्या करते हो, FOOD की Processing करते हो। उनकी शेल्फ लाइफ को इंक्रीज करने के लिए फॉर एग्जांपल कैसे आप उनको कितने टाइम तक के लिए प्रिजर्व कर सकते हो। Enhance the quality, example cooking, cooking करके आप कैसे उनकी क्वालिटी बना सकते हो, क्योंकि रॉ FOOD आप सारा कंज्यूम नहीं कर सकते, आपको उसकी कुकिंग जो है वो करनी पड़ती है। Ensure that FOOD is safe for future consumption, वही शेल्फ लाइफ इंक्रीज करा के फ्यूचर में आप उसको कंज्यूम कर सको। Ensure that availability of many products throughout the year, ठीक है, ताकि आपको प्रोडक्ट्स जो है वो थ्रू आउट द ईयर मिल सके। जैसे एप्पल आपको पूरे साल नहीं मिलेगा, पर आप उसका एप्पल जूस बना सकते हो जो मार्केट से मिलता है। एप्पल जूस तो आपको थ्रू आउट द ईयर अवेलेबल होता है। तो ये सारी चीज़ें भी आपके Food Processing से ही पॉसिबल है, ताकि ईजी हो जाए storage, transportation and distribution इन सारे प्रोडक्ट्स का। एंड ये सारी जो Food Processing है ये एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट करता है और एडिशनल इनकम भी उनके लिए क्रिएट करता है, ठीक है। तो एम्प्लॉयमेंट कैसे जनरेट होती है, क्योंकि जो इन फैक्ट्रीज में काम करता है, जो स्टोरेज, जहाँ पे स्टोरेज हो रही होती है, फिर सारा लॉजिस्टिक्स कि कहाँ से आ रहा है प्रोडक्ट, कहाँ जा रहा है, वो सारा लॉजिस्टिक्स में इन्वॉल्व होता है। तो इन सब चीज़ लोगों को उसके बाद जो ट्रांसपोर्टेशन, फाइनल डेस्टिनेशन जहाँ पे प्रोडक्ट जाते हैं, तो जहाँ जहाँ पे सारी ये फैक्ट्रीज होती हैं, सेटअप की हुई होती है, उनको मैन पावर की ज़रूरत है। अगर मशीन्स हैं तो मशीन्स ऑपरेट करने के लिए भी मैन पावर चाहिए, तो एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट हो जाएगी इन सब चीज़ों से।
अब देखो एवोल्यूशन कैसे हुआ Food Processing का। जो Food Processing है ये कुछ फॉर्म में काफ़ी पहले से प्रेजेंट थी, जब हमारे पास टेक्नोलॉजी या Food Science की स्टडीज़ इतनी इस्टेब्लिश नहीं हुई थी, उससे पहले भी लोग जो है वो सेव करते थे खाना, ठीक है। वो कैसे करते थे हम आगे आगे मेथड्स देखेंगे। तो 8000 टू 7000 बीसी में man first began farming, growing crops and raising animals of for food instead of hunting and gathering for food. तो इतने एरिया इस वाला जो टाइमलाइन है इसमें लोगों ने शुरू किया फार्मिंग वगैरह खुद से ग्रो करना, सिर्फ ऐसा नहीं किसी जानवर को पकड़ा, हंट किया, मारा और खाया, ठीक है। अब आप अपना खाना जो है वो ग्रो करना शुरू करोगे। फिर 4000 के अराउंड सॉल्ट या केमिकल्स इन स्मोक ड्राइंग जो है या use of snow and ice were use for storing food for longer times. अभी ड्राइंग वगैरह से, स्मोकिंग से कैसे प्रिजर्व होता है आप अभी इसमें नहीं पढ़ना, ये हमें अभी डिस्कस करना है। 3000 बीसी में जो यीस्ट है, ये एक फंगाई है, फंगाई किंगडम का है यीस्ट। ये क्या करता है, ये अल्कोहलिक ड्रिंक्स बनाता है by the process of fermentation. Fermentation वो भी हमें पढ़ना है। 2000 एडी एक अराउंड क्या हुआ था, जो बैक्टीरिया है इसको यूज किया गया था योगर्ट बनाने के लिए, अगेन बाय फ्रेगमेंटेशन। तो कौन सा बैक्टीरिया है जो योगर्ट बनाने के लिए यूज होता है, अगर आपको याद होगा लैक्टोबैसिलस हमने स्कूल में पढ़ा हुआ है, ठीक है। फिर 1810 में निकोलस एपर्ट जो है उन्होंने डिस्कवर किया a way of preserving food in sealed container, जिसको हम कैन में डालना बोलते हैं फूड को, तो कैनिंग इंडस्ट्री वहां से डेवलप हुई। 1860s में लुई पास्चर ने इन्वेंट इन्वेंट किया था way of killing harmful microbes in wine and beer. And 1920s में क्लेरेंस बर्ड्स आई ने डेवलप किया था method of quick freezing food, ठीक है। ये कुछ डेटा है, आप चाहो तो याद रख सकते हो, आपकी मर्जी, पर हो सकता है क्वेश्चन आए, क्योंकि मैं कोई ऐसा एरिया छोड़ना नहीं चाहती जहां से आपके क्वेश्चन आने का चांस बने। देखो इस यूनिट में आपके छह चैप्टर्स हैं एंड टेन मार्क्स का यूनिट है, तो एक्सपेक्ट करो एक आधा क्वेश्चन आपका हर यूनिट का होगा। तो वो जो एक क्वेश्चन इस पूरे यूनिट से होगा तो you never know वो एक क्वेश्चन कहाँ से आ जाए। अगर एक यूनिट से बहुत सारे क्वेश्चन आने के चांसेस होते हैं तो आप रिस्क ले भी सकते हो, है ना। अगर इस यूनिट से आपको दस क्वेश्चन आने होते तो आप, अगर सिर्फ Food Science and Processing से आपको टेन क्वेश्चन आने होते तो आप रिस्क ले सकते कि दस क्वेश्चन में एटलीस्ट कुछ तो मैं इतना पढ़ा है मैंने कि एटलीस्ट आठ तो मैं सॉल्व कर लूंगा, तो वो उसमें रिस्क आप ले सकते हो। लेकिन अगर एक ही क्वेश्चन आएगा, you never know वो एक क्वेश्चन अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन हो, वो डायरेक्ट क्वेश्चन हो, वो कंसेप्चुअल हो, वो कैसा हो, ठीक है। तो इसीलिए उसकी प्रिपरेशन जो है वो अकॉर्डिंगली होनी चाहिए। एंड इस यूनिट में आपके छह चैप्टर्स हैं तो क्वेश्चन कम कम होंगे सारे चैप्टर्स से, इसीलिए मैं चाहती थी थोड़ा ज़्यादा एरिया कवर करना। Methods and principles of food preservation. अब हम देखते हैं हमें जो मेन इसमें पढ़ना है क्या क्या मेथड्स हैं और क्या क्या प्रिंसिपल हैं जिससे हम फूड को प्रिजर्व करते हैं। The process in which the perishable food materials are given a suitable physical और केमिकल ट्रीटमेंट, प्रिवेंट करने के लिए उनकी वेस्टेज, स्पॉइलेज और रिटेन करने के लिए उनका न्यूट्रिटिव वैल्यू, इसको हम Food प्रिजर्वेशन बोलते हैं। सिंपल है फूड को प्रिजर्व करना। और जो प्रिंसिपल्स ऑफ Food प्रिजर्वेशन है refer to the processing techniques that are used to prevent food from spoilage. अब हम प्रिंसिपल्स क्या हुआ, कौन सा टेक्निक्स हम यूज करते हैं किसके लिए, फूड प्रिजर्व करने के लिए।
तो क्या क्या मेथड है यहाँ पे नाम लिखे हुए हैं सिर्फ, बाद में हमें इनको डिटेल में भी यहाँ पे देखना है आगे। Asepsis, removal of micro organisms, maintenance of anaerobic conditions, जैसे सील्ड हम कैंस वगैरह में फूड को सेव करते हैं, ड्राइंग, ठीक है, ये सारी चीज़ें हमें आगे पढ़नी है। Use of high salt acids, fermentation, low temperatures, जिसमें रेफ्रिजरेशन, चिलिंग, फ्रीजिंग आपका आता है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा हम देख लेते हैं, एसेप्सिस हमें आगे पढ़ना है। रिमूवल ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हम कैसे रिमूव करते हैं, फिल्ट्रेशन से रिमूव करते हैं। हमने केमिस्ट्री लैब में एक्सपेरिमेंट किए हुए हैं, अगर आपको रिमूव करना है किसी से तो आप क्या करते थे, एक फिल्टर पेपर लगाते थे हम फनल में और वहाँ से वाटर डाल दो, वो जो सारी जो डर्ट वगैरह है वो ऊपर उस फिल्टर पेपर पे रह जाएगी, तो वो आपका फिल्ट्रेशन है, ठीक है। वॉशिंग करके भी रिमूव कर सकते हैं एंड ट्रिमिंग करके भी कर सकते हैं। अगर आप आ, का कोई एरिया जो है, जैसे फ्रूट आप खा रहे हो उसका कोई पार्ट जो है वो खराब हो गया, आप उसको काट दोगे, that is a trimming. And centrifugation क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगेशन एक प्रोसेस है जिसमें आप चीज़ को गोल गोल घुमा के वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, अब मैं वो एक्सप्लेन नहीं करूंगी, वो काफ़ी आपका जो ये है आउट ऑफ द इसमें चले जाएंगे हम जोन में हमारे सिलेबस के। तो सेंट्रीफ्यूगेशन में आप इतना याद रखो, बेसिकली वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है, वो आप गोल गोल किसी चीज़ को घुमा के क्या करते हो, उसको फिल्टर करते हो। कैसे करते हो, फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक आ, कोई भी एक कंटेनर है, उसमें वाटर है, कुछ उसमें बैक्टीरिया वगैरह है, तो उसको आप तेज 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 घुमाओगे, ऐसे स्पिन करोगे स्पिन करोगे, तो जो बैक्टीरिया है वो नीचे सेटल हो जाएगा एंड पानी ऊपर रहेगा साफ। या ऐसे समझ लो एक पानी मडी वाटर है, मडी वाटर को आप ऐसे गोल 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 घुमाओ तो जो उसका मड है वो बॉटम में सेटल हो जाएगा एंड ऊपर आपको क्लियर वाटर मिलेगा। तो ये भी एक तरीका है रिमूव करने का माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आगे नहीं लिखी हैं, इसलिए मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर रही हूँ। बाद में ये मेंटेनेंस ऑफ एनारोबिक हो गया, वो विदाउट ऑक्सीजन सेव करना, वैक्यूम में कुछ जो चीज़ है हम रखते हैं, चिप्स के पैकेट में अगर हवा चली जाएगी तो वो, या बिस्किट के पैकेट में तो वो सिल जाते हैं ना, उनका वो नरम हो जाते हैं, टेस्ट खराब हो जाता है, तो हम उनको एयर टाइट कंटेनर्स में रखते हैं ताकि उनकी जो क्रिस्पीनेस है वो खराब ना हो। ड्राइंग आप करते हो जिससे हम वाटर कंपोनेंट या मॉइस्चर जो है किसी खाने का वो रिड्यूस करते हैं। वो हम सन के अंडर भी कर सकते हैं, मैकेनिकल मतलब अब ये मशीन्स यूज़ करके, वो फैंस यूज़ करके, ठीक है, वैसे यूज़ करके भी मैकेनिकली ड्राई कर सकते हो। फ्रीज ड्राइंग क्या होता है एंड स्मोकिंग, ठीक है। फ्रीज ड्राइंग होता है, आप बेसिकली आपने किसी चीज़ को फ्रीज किया है तो उस पर वो वाटर ड्रॉपलेट्स बन गए, फिर आप वाटर ड्रॉपलेट्स को रिमूव करते हो और वो हम रिमूव करते हैं through the through the process of sublimation, ठीक है। सब्लिमेशन क्या होता है, इसमें सॉलिड डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट होता है एंड वाटर में नहीं होता है, तो उसको हम फ्रीज ड्राइंग कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई मीट है, ठीक है, मीट के वाटर कंटेंट भी होगा, आप उसको मशीन में डालते हो, उसकी एक फ्रीजिंग मशीन होती हैं फ्रीज ड्राइंग के लिए स्पेशल, ये सारा ऑटोमेटिक ही होता है। उसको आप मशीन्स में डालोगे तो वो जो ड्रॉपलेट्स है उनको फ्रीज कर देगा, फ्रीज करेगा।
तो फिर बाद में जो ड्रॉपलेट्स है उनको सब्लिमेशन के प्रोसेस से रिमूव किया जाता है। अब है क्या बेसिकली ड्राइंग का प्रोसेस है तो आप फ्रीज करके ड्राई कर रहे हो। और ड्राई करने से क्या होगा मॉइस्चर जो है, पानी का कंटेंट जो है, वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा मिनिमल और उसमें फिर आपकी माइक्रोबियल ग्रोथ जो है वो नहीं होगी। अब देखो अगर आप किसी एरिया में जाओ जहाँ पे हाई हाई ये रहता है ह्यूमिडिटी ज़्यादा रहती है, ठीक है वाटर वेपर कंटेंट ज़्यादा मिलेगा आपको एटमॉस्फेयर में, वहाँ चीज़ जल्दी ख़राब होगी एज़ कंपेयर टू अगर आप इस टाइम पे कश्मीर में कोई चीज़ बाहर रखो। आपने अभी सर्दी है वहाँ बाहर, ठीक है, आप रखते हो बाहर, दूध रखोगे बाहर, वो स्पॉइल नहीं हो जाएगा। गर्मियों में रखो या किसी ऐसी जगह रखो जहाँ पे आपको ह्यूमिडिटी काफ़ी ज़्यादा होगी, उन एरियाज़ में रखो, वहाँ खाना जल्दी स्पॉइल होगा। तो वो क्यों होता है? क्योंकि जो मॉइस्चर कंटेंट होता है आपके एटमॉस्फेयर में, उसमें माइक्रोबियल ग्रोथ जो है वो ज़्यादा जल्दी होती है as compare to your cold areas जहाँ पे आपकी माइक्रोबियल ग्रोथ होने के चांसेस कम होते हैं। तो बेसिकली हम आर्टिफिशियली वही चीज़ें क्रिएट कर रहे हैं कि आपका जो वाटर कंटेंट है फूड का वो काफ़ी कम हो जाए एंड जो फूड है उस पर माइक्रोबियल ग्रोथ रिड्यूस हो एंड वो ख़राब ना हो। स्मोकिंग क्या होता है? इसमें आपके स्मोकिंग हाउस होते थे, ट्रेडिशनल मेथड होता था, उसमें लकड़ी जलाते थे, तो जो स्मोक निकलता था उसमें कुछ केमिकल्स होते थे जिससे आपका फूड जो है वो ड्राई रहता था एंड प्रिजर्व होता था। ये भी हमें आगे देखना है। तो सॉल्ट, शुगर वगैरह, यूज ऑफ एसिड फर्मेंटेशन, ये हम सारा आगे पढ़ेंगे। हाई टेम्परेचर मैकेनिकली भी आप डिस्ट्रॉय कर सकते हो ग्राइंडिंग से या हाई प्रेशर से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को। केमिकल प्रिजर्वेटिव्स भी यूज़ कर सकते हो, वो भी हमें आगे देखना है। कार्बोनेशन, इरेडिएशन, ये सारा हमें आगे डिटेल में पढ़ना है। इसमें बस ये सारी चीज़ें मैंने नहीं लिखी हैं आगे स्लाइड्स में। Freeze drying and your filtration, centrifugation, washing and trimming, इस वजह से यहाँ पे मैंने आपको ये एक्सप्लेन की। तो आगे देखते हैं methods of food preserving. Main जो हमारा टॉपिक, हमें मेथड्स जिसमें मेन जो मेथड्स हैं वो डिस्कस करने हैं। तो पहले जो अर्ली प्रोडक्ट्स थे, अर्ली फूड कंजर्वेशन किन किन चीज़ों की होती थी, किन प्रोडक्ट्स की होती थी? आपका चीज़, बटर, रेजन्स, पेमिकन, ये एक ड्राइड मीट की डिश है, सॉसेजेस, बेकन एंड ग्रेन्स वगैरह। तो ये भी मीट्स, दोनों ही मीट पोर्क एंड मिक्सचर बनाते हैं सॉसेजेस में आपके पोर्क का, बीफ का वगैरह वगैरह चीज़ों का, एंड बेकन है, ये भी आपके मीट बेस्ड डिश है। तो इन सब चीज़ों को ज़्यादा प्रिजर्व किया जाता था पुराने ज़माने में, ये सारी चीज़ें थी। देयरफॉर जो फूड प्रिजर्वेशन है ये ओल्डेस्ट टेक्नोलॉजीज है यूज्ड बाय ह्यूमन बींग्स। तो फूड प्रिजर्व जो है ये हम काफ़ी टाइम से करते आ रहे हैं, इसकी मैंने आपको एवोल्यूशन बताई। तो एसेप्सिस क्या है बेसिकली? फूड जो है it is a living system and it has natural protection mechanisms in its raw agricultural state. आप देखो, आप पेड़ पे अगर केला है, ठीक है, बनाना उगा रहे हो आप, तो ये नेचुरल स्टेट में प्रोटेक्टेड है। एक बार आप इसको वहां से तोड़ो पेड़ से एंड इसको पील करो तो ये कुछ ही टाइम तक रह सकता है, कुछ टाइम के बाद ये डिटीरियोरेट मतलब स्पॉइल होना शुरू हो जाता है। तो एसेप्सिस में क्या करते हैं, जैसे आपने उसको कैसे आप अब उस केले को सेव करोगे तो हो सकता है पहले आप उसकी वॉशिंग करो, फिर उसको एक अच्छे से कंटेनर में रखो, फिर पहले कंटेनर को आप सही से देखो कि कंटेनर में कोई डस्ट तो नहीं है, बैक्टीरियल ग्रोथ तो नहीं है, ठीक है। क्लीन हैंड से उसको पहले साफ करो, फिर उसको उस कंटेनर में रखो। तो वो सारी चीज़ें, सारी वो प्रोसेसेस जिससे वो केला दूर रहेगा माइक्रोब से और माइक्रो ऑर्गेनिज्म से और वो ख़राब काफ़ी टाइम तक नहीं होगा, तो वो आपका एसेप्सिस में आता है। तो पैकेजिंग ऑफ फूड जो है ये is a widely used application of asepsis, जिसमें आप देखते हो कि जो पैकेजिंग ऑफ फूड है वो कितनी सही से हो रही है और जो पैकेट है आपका वो भी फ्री ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होना चाहिए जिसमें आप अपना फूड जो है वो प्रिजर्व कर रहे हो। तो asepsis deals with the prevention of microbial contamination of the fresh या आपके प्रोसेस्ड फूड के साथ, प्रोसेस्ड फूड या फ्रेश फूड्स भी। ये बनाना मैंने आपको एग्जाम्पल के लिए बताया। ड्राइंग क्या होता है अभी हमने थोड़ा बहुत देखा। ड्राइंग में बेसिकली आप क्या करते हो, जो वाटर जो होता है वाटर कंटेंट उस फूड का उसको रिमूव करने की कोशिश करते हो। जैसे मैंने आपको कहा ऐसे एरिया जहाँ पे वाटर ह्यूमिड एरिया जहाँ पे वाटर कंटेंट एयर में ज़्यादा होगा, फूड स्पॉइल होने के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा होते हैं। तो basically remove of removal of water, तो आप इसको एक डिहाइड्रेट करना भी बोल सकते हो फूड को। जो ड्राइड फूड्स हैं they are preserved because of the available moisture is so low that micro organisms can not grow and enzyme activity जो है इसमें वो कंट्रोल रहती है। अब देखो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को ग्रो करने के लिए भी कुछ अमाउंट ऑफ वाटर कंटेंट चाहिए होता है, कुछ अमाउंट ऑफ टेम्परेचर चाहिए होता है, ठीक है। अगर इसके इन चीज़ों को हम कंट्रोल कर सके, मॉइस्चर को एंड उसके टेम्परेचर को माइक्रोब्स के, तो हम माइक्रोबियल ग्रोथ पे काम कर सकते हैं। ग्रेन्स एंड नट्स जो है ये पहली ऐसे फूड थे जिसको ड्राई किया जाता था under the sun and air, fine. तो जैसे कश्मीर में हम हॉक्सियन नहीं बनाते, फिर वो सब्जियां जो हैं वो सुखाते हैं ताकि वो काफ़ी टाइम तक प्रिजर्व रहे, that is a method of your part of your drying, ठीक है। सॉल्टिंग क्या होता है, specially of meat is an ancient preservation technique, ये भी पुरानी टेक्निक है। हम क्या करते हैं, सॉल्ट या फूड को हम सॉल्ट डाल देते हैं काफ़ी, या तो सॉल्ट कंसंट्रेशन उसमें डालते हैं, स्ट्रॉन्ग सॉल्ट सोल्यूशन डाल दिया, पानी में नमक घोल के वो सोल्यूशन में वो फूड डाल दिया, तो उससे क्या होता है, नमक डालने से वो जो अंदर का वाटर होता है उसके अंदर वो बाहर आ जाता है, वो आ जाता है एक प्रोसेस है जिसको हम ऑस्मोसिस बोलते हैं। वो आपने बायोलॉजी में पढ़ा होगा, यहाँ पे वो प्रोसेस एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। वो जो वाटर बाहर आ जाता है वो ऑस्मोसिस के प्रोसेस से आता है, एंड वाटर बाहर आने से क्या हो जाता है, जो वो चीज़ है एक तो वो फ्री ऑफ वाटर, वो डिहाइड्रेट वो वाला हो जाएगा, एंड उस चीज़ की कॉन्ट्रैक्शन हो जाती है, ठीक है। तो आप उसको काफ़ी टाइम के लिए प्रिजर्व भी कर सकते हो एंड वो बाद में जगह भी कम लेगा जब उसका जो वाटर कंटेंट है वो बाहर आ गया होगा। Due to high concentration of salt, water from the food is tied up and made unavailable for microbial growth, क्योंकि जो वाटर है वो अब खत्म हो गया होगा and enzyme action and hence preserve the food. तो ना माइक्रोबियल ग्रोथ होगा ना एंजाइम एक्शन होगी, तो फूड को हम प्रिजर्व कर सकते हैं। ये सॉल्ट स्प्रिंकल करके पानी बाहर आना आपने घर में भी देखा होगा, करते हैं काफ़ी सब्जियों पे। आप प्याज पे थोड़े टाइम के लिए नमक डाल के देखो, नमक डाल के रखो, आप देखो थोड़े टाइम के बाद ऊपर सारा पानी आ गया होगा, तो इसको हम ऑस्मोसिस बोलते हैं।
तो सॉल्ट क्या करता है, हाई ऑस्मोटिक प्रेशर क्रिएट करता है and hence plasmolysis, that is shrinking of the cell. तो उसका जो सेल है वो श्रिंक हो जाता है। ये डिहाइड्रेट करता है फूड को by drawing out and tying up the moisture as it dehydrates the microbial cells. तो जो सेल्स होती हैं उसके अंदर उनको क्या करता है, डिहाइड्रेट करता है, क्योंकि वहाँ का जो सारा मॉइस्चर है वो बाहर आ गया होता है through the process of your osmosis. ठीक है, अगर आपको एक्सप्लेन भी करना है इसमें ऑस्मोसिस क्या होता है तो आप मुझे कमेंट से बताना, मैं आपको वो बता दूंगी, पर यहाँ पे वो एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। It ionizes to yield the chloride ion which is harmful to organisms. तो बेसिकली क्या है, हमारा सॉल्ट NaCl है, तो ये क्या करता है, जब ये सॉल्ट सोल्यूशन में आप ऐड करते हो तो इसको आयोनाइजेशन हो जाती है इसकी, सॉल्ट Na सोडियम अलग हो गए, क्ल-, क्लोराइड आयन्स अलग हो गए, तो जो क्लोराइड होते हैं ये भी उन माइक्रोबियल ग्रोथ के लिए हार्मफुल होते हैं। इस वजह से भी क्या हो जाता है, माइक्रोबियल की जो ग्रोथ है, माइक्रोब्स की ग्रोथ जो है वो अरेस्ट हो जाती है, वो रुक जाती है। तो ड्राई सॉल्टिंग किसके लिए यूज होती थी इंडिया में, खासकर टेमरिंड आपकी इमली के लिए, रॉ मैंगो के लिए, आंवला, फिश एंड मीट के लिए। शुगरिंग में क्या करते हो, शुगर की जगह वही प्रोसीजर, लेकिन सो-, वही सेम प्रोसीजर, लेकिन आप शुगर ऐड कर रहे हो। तो वो वाला फूड जिसको आप सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन से सेव नहीं कर सकते, जो आपकी मीठी चीज़ें होती हैं, ठीक है, उनको आप शुगर से प्रिजर्व करते हो। तो उसमें आपके आगे sweetened condensed milk, fruits in heavy sugar syrup, ठीक है, प्रिजर्व, अ, अ, प्रिजर्व और मुरब्बा वो बनाते हैं ना, मुरब्बा आपने खाया होगा अगर, जैम्स, जेलीज, ठीक है, मार्मेलेड्स, ये भी कोई चीज़ है, एंड कैंडीज, ये सारी जो होती है स्वीट वाली चीज़ें होती हैं, तो इनको आप शुगरी ड्रिंक से क्या करते हो, शुगरी वाटर से क्या करते हो, इनको सेव करते हो, ठीक है। तो आप, अ, शुगर को such as glucose and sucrose, ये आपके शुगर्स होते हैं, ग्लूकोज और सक्रोज, ग्लूकोज सक्रोज फ्रक्टोज, ये भी आपने बायो में पढ़ा होगा, यहाँ पे आपको डिटेल में नहीं याद रखना, बस ये नाम याद रख लो, ये भी एक्ट करते हैं एज प्रिजर्वेटिव। तो क्वेश्चन में ये आ सकता है, आपको नाम लिखे हो सकते हैं, बोला आपको पूछ, अ, पूछ सकते हैं एग्जाम में इनमें कौन कौन सी चीज़ एज प्रिजर्वेटिव जो है वो एक्ट करती है, ठीक है। तो जैम होता है उसको हम कैसे प्रिपेयर करते हैं, by boiling the fruit pulp with sufficient quantity of sugar, acid and pectin to a, uh, reasonably thick consistency, जब तक वो उतना कंसिस्टेंट होता है। तो अब देखो इफेक्टिविटी कैसे है कि अगर हम फ्रूट जैम खा रहे हैं, हमें सारे फ्रूट्स अवेलेबल नहीं है थ्रू आउट द ईयर, लेकिन थ्रू आउट द ईयर हम जैम खा सकते हैं। ये आपके सारा food technology and food processing से ही पॉसिबल हुआ है। पिकलिंग ये भी मुझे ज़्यादा डिटेल में, आ, बताने की ज़रूरत नहीं है, जो हम अचार बनाते हैं ये हमने घरों में देखा हुआ है। तो बेसिकली इसमें कुछ स्पाइसेस यूज़ करते हैं, use the salt combined with acid such as आपका विनेगर, एसिटिक एसिड है ये, ठीक है। तो सिरका वगैरह डाल के आप सॉल्ट बनाते हो, पिकल बनाते हो किसी भी चीज़ का, सब्जियों का बना सकते हो, मीट का बनाते हो, फिश का पिकल भी बनाते हैं। तो वो भी क्या है, बेसिकली मेथड है प्रिजर्व करने के लिए फूड को, ठीक।
फिर फर्मेंटेशन, देखो फर्मेंटेशन में क्या होता है, अभी तक हमने पढ़े, हमने अभी माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ को अरेस्ट करने की बात की। जैसे मैंने कहा वाटर कंटेंट आप रिमूव करो, या आगे देखेंगे हम टेम्परेचर, कोल्ड टेम्परेचर यूज़ करते हैं, फ्रीज कर देते हैं किसी फूड को, तो उस उतने कम टेम्परेचर पे माइक्रोब्स जिंदा नहीं रह पाते उस फूड पे एक्ट करने के लिए, एंड वो फूड फ्रेश रहता है। लेकिन फर्मेंटेशन में क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन ऑफ ऑर्गेनिजम्स होती है and their metabolic activities are encourage. For example आप मिल्क रखो, ठीक है, मिल्क आपने काफ़ी गर्मी में रखा बाहर बहुत टाइम तक, तो क्या करते हैं उसमें बैक्टीरिया होगा, जो मैंने आपको कहा भी लैक्टोबैसिलस होता है मिल्क में, वो उस पर एक्ट करेगा, जो मिल्क का नेचुरल शुगर है वो वो कंज्यूम करता है खुशी से, ठीक है। उसने वो मिल्क का वो शुगर कंज्यूम किया एंड बाद में वो लैक्टिक एसिड, वो जो बैक्टीरिया है वो लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस करता है, जो एक्ट करता है आपके मिल्क पे और उसका दही बना देता है, ठीक है। तो आप बोल सकते हो जो वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो ब्रेक डाउन करता है कम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड को इनटू सिंपलर सब्सटेंसेस, इधर या प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में या एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में, ठीक है। जो chemicals excreted by the micro organisms cause the preservative effect of fermentation. फिर जो केमिकल्स उसने छोड़े होते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म ने, तो वो क्या करते हैं बाद में फर्मेंटेशन करते हैं। जैसे आप यीस्ट में देख लो, आप क्या करते हो, आप आटे में आपने यीस्ट थोड़ा डाल दिया, यीस्ट क्या करेगा, मैंने कहा फंगाई किंगडम का वो होता है, मैंने आपको बोला, तो वो जो नेचुरल शुगर होता है फ्लोर पे, उस आटे पे, वो वो कंज्यूम करता है एंड उसके बाद वो गैस बबल्स रिलीज करता है। उस गैस बबल्स पे क्या होता है, वो जो आटे का आप डोह बनाओगे वो काफी फूल जाता है, जो आपने बंद वगैरह खाए होंगे, बर्गर्स में खाते हो, तो वो फूल जाता है। वो कैसे फूलता है, वो यीस्ट से फूलता है, ठीक है। तो ये हो गया the principal chemicals involve are the acids. अब क्या क्या फर्मेंटेशन में यूज होते हैं, एसिड्स यूज होते हैं, स्पेशली लैक्टिक एसिड यूज होता है। वो क्या क्या बनाने के लिए यूज होता है, दही, चीज एंड सोरक्रॉट। सोरक्रॉट भी एक डिश है, ये कैबेज को फर्मेंटेशन करके बनती है एंड आपके अल्कोहल्स वगैरह। एसिटिक एसिड फर्मेंटेशन में क्या होता है, बैक्टीरिया कन्वर्ट करते हैं अल्कोहल को into acetic acid resulting into vinegar, जहां से आपको सिरका मिलता है। These inhibit the growth of common pathogenic organisms in the food. Example, the food examples of food preserved by fermentation are yogurt, cheese, beer, wine and other alcoholic beverages. तो थोड़ा बहुत एग्जाम्पल्स भी देख लेना कि किस टेक्निक से आप स्पेशली किस फूड के लिए यूज करते हो। फिर चीज़ मेकिंग, वो भी हम दूध से बनाते हैं, वो भी हमारी जो प्रोसेस है वो भी काफ़ी पुरानी है, काफ़ी टाइम से हुई आ रही है। ऑल्दो जो चीज़ फाइनली बनती है वो मिल्क से काफ़ी अलग होती है, लेकिन चीज़ मेकिंग जो है is a long and involve process that makes the use of bacteria, enzyme and naturally formed acids solidify करने के लिए मिल्क को, मिल्क प्रोटीन्स को एंड फैट्स को उनको प्रिजर्व करने के लिए। एंड ये भी प्रिजर्वेशन ही है, ऑल्दो एक अलग फॉर्म में है, सॉलिडिफाइड फॉर्म में है, लेकिन चीज़ को भी हम मंथ्स और ईयर्स के लिए जो है वो प्रिजर्व कर सकते हैं।
स्मोकिंग मैंने आपको पहले कहा इसमें क्या होता है, स्मोक जो है यूज करते हो आप लकड़ी जला के, एंड उस स्मोक में कुछ केमिकल्स होते हैं जैसे फॉर्मल्डिहाइड हो गया या क्रियोसोट हो गया। तो इसमें आप ये याद रखोगे फॉर्मल्डिहाइड एंड आपका क्रियोसोट, ठीक है। ऐसे केमिकल्स यूज होते हैं जो क्या करते हैं, आप फिर उस फूड को उस कांटेक्ट में लाते हो उस स्मोक के, एक तो वो फ्लेवर भी ऐड करता है, हम खाते हैं ना स्मोक्ड मीट जैसे खाया होगा आपने अगर, तो वो फ्लेवर भी ऐड करेगा एंड प्रिजर्विंग भी करेगा। कैसे? वो भी डिहाइड्रेट कर देता है उस चीज़ को, जो भी फूड प्रोडक्ट होगा, फूड आइटम होगा, उसको डिहाइड्रेट करेगा एंड वो काफ़ी टाइम तक हम सेव कर सकते हैं। लेकिन इसमें जो यूज़ होता है आपका वुड, वो कोई स्पेशल टाइप का वुड ही होता है, जैसे हिकरी, ये आपका हार्ड वुड एक है, और similar wood like oak, maple, walnut, mahogany, under low breeze wind आप क्या करते हो, उनको जलाते हो, बाद में जो उसका स्मोक निकलता है उससे आप फूड को प्रिजर्व करते हो। कोल्ड प्रिजर्वेशन में आप क्या करोगे, ऑब्वियसली टेम्परेचर जो है वो कम करोगे, उन टेम्परेचर में जहाँ पे <clears throat> आपका जो माइक्रोबियल ग्रोथ है वो अरेस्ट हो जाए, वो रुक जाए, उनकी स्टॉप हो जाए ग्रोथ, एंड जो फूड है वो फ्रेश रहे। तो यही आपका हो गया। The metabolism of a living tissue is a function of the temperature of the environment. ठीक है, किसी भी चीज़ को कोई काम करने के लिए एक टेम्परेचर की ज़रूरत है कि मिनिमल वो इतने टेम्परेचर में सर्वाइव कर सकता है। अब अगर आप फ्रीज कर रहे हो, टेम्परेचर को बहुत कम कर रहे हो, तो किसी एक टाइप के जो माइक्रोब्स हैं वो वहाँ पे एक्ट नहीं करेंगे। तो लो टेम्परेचर्स हम यूज़ करते हैं रिटार्ड करने के लिए chemical reaction and action of food enzymes को, और स्लो डाउन करने के लिए या ग्रोथ को रोकने के लिए माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के जो आपके फूड को स्पॉइल कर सकते हैं। जितना कम टेम्परेचर होगा the slower will be the above natural activities, मतलब उतना आपका जो फूड है वो स्पॉइल नहीं होगा। ठीक है, तो फ्रीजिंग एंड रेफ्रिजरेशन जो है they are among the oldest methods of preservation, काफ़ी सदियों से ये भी चलता आ रहा है। तो आपके जो mechanical ammonia refrigeration system invent जब से हुआ था, इसमें बेसिकली अमोनिया को एज रेफ्रिजरेंट एजेंट यूज किया जाता है, 1875 में इन्वेंट हुआ था। तब से क्या हो गया, commercial refrigerated warehousing and freezing जो है वो कमर्शियल पर्पस पे, मतलब एज ए बिजनेस वो इस्टेब्लिश हो गया, बड़े बड़े स्केल पे वो लॉन्च हुआ। अदरवाइज घरों में काफ़ी सालों से ये जो मेथड है प्रिजर्वेशन का through your freezing and refrigeration ये यूज होता था। लोअर टेम्परेचर्स अब देख लो, cellar storage temperature about 15 degree Celsius, ये किसके लिए यूज करते हैं, root crops, potato, onion, apples के लिए for limited period. Second is your refrigerator refrigerator और chilling temperature zero to five degree Celsius, ये यूज होता है meat, poultry, egg, fish, fresh milk, milk product, fruit and vegetable के लिए, and can be preserved for two to seven days by refrigeration. इतने टाइम तक आप इसको सेव कर सकते हो और इनको आप लिमिटेड पीरियड्स के लिए सेव कर सकते हो। ठीक है।
फ्रीजिंग अब minus eighteen to minus forty degree Celsius तक जा रहे हो, बहुत ही ज़्यादा कम टेम्परेचर में आप किसी चीज़ को फ्रीज कर रहे हो तो वहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो ग्रो नहीं करेंगे। Most perish fruits like poultry, meat, fish, ice cream, peas, vegetables, juice concentrations, concentrates etcetera, उसको हम इन मेथड से काफ़ी महीनों के लिए प्रिजर्व कर सकते हैं। वेजिटेबल्स की फ्रीजिंग में आपको एक बात याद रखनी है, फ्रीजिंग के टाइम पे भी उनका कुछ टेक्सचर फ्लेवर में चेंज आ सकता है, इसीलिए पहले उनकी ब्लांचिंग करनी चाहिए। ब्लांचिंग मैंने आपको बताया, गर्म पानी में डिप करके फिर कोल्ड करना उसको पहले, उसके बाद इमीडिएट कोल्ड करना, उसके बाद उसको फ्रीज कर देना, ठीक है। फर्दर फ्रीजिंग जो है आप फास्ट फ्रीजिंग, क्रायोजेनिक फ्रीजिंग या फ्रीज ड्राइंग के नाम से भी आप देख सकते हो। फास्ट फ्रीजिंग जब आप क्विकली फ्रीजिंग करते हो, कम टेम्परेचर में आप, बहुत ही कम टेम्परेचर में आप कुछ टाइम के लिए रखोगे, ठीक है। एंड क्रायोजेनिक होगा जिसमें temperature minus hundred degree Celsius तक चला जाता है, जिससे मीट पोल्ट्री वगैरह के लिए यूज होता है। एंड फ्रीज ड्राइंग क्या होता है ये मैंने आपको बताया। अब हीट प्रिजर्वेशन, अब हमने अभी तक कोल्ड पढ़ा था, अब हीट क्या होगा, आप टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज करोगे। फॉर एग्जाम्पल मिल्क आप बॉईल करते हो तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स अंदर जो होंगे वो मर जाते हैं, तो हीट इंक्रीज करके भी आप क्या कर सकते हो, कुछ फूड्स को प्रिजर्व कर सकते हो। जैसे आप खाना पकाते हो उससे भी मर जाते हैं, या पास्चराइजेशन ऑफ मिल्क करते हो। पास्चराइजेशन में क्या हुआ होता है, काफ़ी हाई टेम्परेचर तक ऑलरेडी आपने हीट किया होता है मिल्क को, उसके बाद उसको टेम्परेचर रिड्यूस कर देते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हीट प्रिजर्वेशन में आती हैं। Heat kills micro organisms, alters the protein structure and destroys the enzyme activity of the microorganisms food में, ठीक है। The example like cooked food, pasteurization, milk sterilization by ultra high, uh, high temperatures and canning वगैरह। तो ये सारी चीज़ें हम देखते हैं आगे कैसे हम करते हैं। पास्चराइजेशन होता है जब temperature below 100 degree Celsius use करते हैं। ये एक हीट ट्रीटमेंट है that kills a part but not all the micro organisms present and usually involves the application of temperature below 100 degree Celsius. तो 100 डिग्री सेल्सियस से कम हम क्या करते हैं उसको हीट, uh, में उसको एक्सपोज करते हैं मिल्क को। Milk for example is usually heated to 63 degree Celsius for 30 minutes और 71 degree Celsius for 15 minutes और an ultra high temperature like 138 degree Celsius, इसको 2-4 सेकंड के लिए ही आप इसमें रख सकते हो। तो उसके बाद उसको ठंडा करके ये आपका जो पास्चराइज्ड मिल्क है वो तैयार हो जाता है, जैसे अमूल वगैरह उन डिब्बों में मिलता है। तो उसको दोबारा बॉयल नहीं करना घर में। ऐसे घर वाले कभी बोलते हैं ना कि मैं नहीं मंगवा रही, मैं फिर भी करती हूँ, तो ऐसा नहीं होता है। पास्चराइजेशन में ऑलरेडी वो जो होता है हीटअप हो गया होता है। तो एग्जाम्पल्स किस किस की पास्चराइजेशन होती है, milk, wine, beer, fruit juices, aerated waters are routinely pasteurized. The heating में भी बाय मीन्स ऑफ स्टीम से कर सकते हो, हॉट वाटर, ड्राई हीट या इलेक्ट्रिक करंट से भी। एंड जो प्रोडक्ट्स हैं दे आर कूल्ड प्रॉम्प्टली, जल्दी उसके बाद कूल कर देते हो हीट ट्रीटमेंट देने के बाद, तो उससे शेल्फ लाइफ जो होती है काफ़ी इंक्रीज हो जाती है।
एक तो पास्चराइजेशन हो गया, बॉइलिंग से कर सकते हो, जैसे वाटर को अगर आप वाटर में कुछ बॉईल कर रहे हो तो वाटर को आप बॉईल कर सकते हो टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। तो एक तो वो वाला आ गया। नेक्स्ट देखो कैनिंग। कैनिंग में क्या करते हैं, अब वो 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर तक जो भी फूड होगा उस कैन में प्रोसेस्ड फूड होगा उसको हीट करोगे, ठंडा करोगे, वैक्यूम से उसको सील करोगे, दैट मीन्स वो कंप्लीटली एयर टाइट होना चाहिए। उससे क्या होगा, उसकी शेल्फ लाइफ जो है वो इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। यही सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं। अब जो हाई एसिड फूड्स हैं उनको आप कैसे कैन करते हो, जैसे आपके फ्रूट्स हो गए, टोमेटोज हो गए जो हाई एसिडिक होते हैं उनको प्रोसेस कर सकते हैं या कैन कर सकते हैं बॉइलिंग वाटर में। एंड जो लो एसिडिक वेजिटेबल्स हैं एंड मीट्स हैं उनको प्रोसेस किसमें करते हैं, एक प्रेशर कैनर में, जिसका टेम्परेचर 121 डिग्री सेल्सियस तक होता है एंड पी एस आई यूनिट है प्रेशर का, pound square, pound per square inch कुछ ऐसा ही है। तो 15 यूनिट्स तक उसको प्रेशर अप्लाई होता है। तो हाई एसिडिक को प्रेशर अप्लाई नहीं करते हैं, टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं बॉइलिंग वाटर में। एंड जो लो एसिडिक होते हैं उनको प्रेशर कैनर में डालना पड़ता है, उनको उन पे इतना प्रेशर अप्लाई करने के लिए, फॉर एग्जाम्पल आपके meats and low acidic vegetables. तो examples of food preserved by canning are 14 and all kinds of tinned food such as soup, meat, beans, cereal grains वगैरह, ये सारी एग्जाम्पल्स यहाँ से देख लेना। फिर food concentration, relatively few liquid foods जो है उनको हम प्रिजर्व करते हैं लिक्विड फूड्स को by concentration, mainly because of the reduction in water activity और डेवलपमेंट ऑफ ऑस्मोटिक प्रेशर। जो मैंने आपको कहा ऑस्मोस, उससे क्या होता है, पानी जो अंदर का बाहर आ जाता है, वो रिटार्ड करता है microbial growth and enzymatic reactions, ठीक है। कंसंट्रेशन ऑफ फूड जो है ये मेनली हम क्यों करते हैं, अगर हमें किसी का वॉल्यूम वेट कम करना होगा, अगर वॉल्यूम और वेट कम होगा तो उसकी जो पैकिंग वगैरह है वो भी थोड़ी सिंपल हो जाएगी, उसका स्टोरेज ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट को अगर इन्हांस करना हो, मतलब उसको बेटर बनाना होगा, माइक्रोबियल एक्टिविटी को रोकना होगा और अपनी कन्वीनियंस के लिए, तो फूड को क्या कर देते हो आप, ज़्यादा कंसंट्रेट कर देते हो। वो कैसे होता है, वो लिक्विड फूड्स के लिए यूज़ होता है जिसमें वाटर का जो क्वांटिटी है उसका वो हम रिड्यूस करते हैं, ठीक है। आप किस किस चीज़ को आप कर, करते हो कंसंट्रेशन से, क्या क्या बनाते हो, tomato paste, fruit juice concentrate, soup and condensed milk. फिर कार्बोनेटेड, कार्बोनेटेड में क्या होता है, आप वो जो फूड होगा, ड्रिंक होगी आपकी, उसको आप क्या करते हो, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस को डिसॉल्व कर देते हो अंडर प्रेशर। तो जो एलिमिनेट करते हो ऑक्सीजन एंड कार्बन उसमें डिसॉल्व करते हो, उससे इनहिबिट हो जाती है बैक्टीरियल ग्रोथ, दैट मीन्स वो रुक जाती है, जैसे आपके कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह। और कार्बोनेटेड बेवरेजेस उन्हीं को बोलते हैं ना, जिससे आपको फिज जैसा क्रिएट हो जाता है उन ड्रिंक्स में। ये हो गया carbonated. Then is the use of food additives. हम एडिटिव्स भी यूज़ करते हैं, एक्सटर्नल सब्सटेंस यूज़ करते हैं इन्हांस करने के लिए फूड के अपीयरेंस को, फ्लेवर को, टेक्सचर को या उसकी स्टोरेज प्रॉपर्टीज़ के लिए भी एडिटिव्स जो है वो यूज़ होते हैं। तो यहाँ पे मैंने आगे कुछ एडिटिव्स लिखे हुए हैं, पहले ये स्लाइड देखते हैं। जो फूड एडिटिव्स हैं उनको हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं।
पहले तो अगर एडिटिव्स आपने FOOD को स्पॉइल करने के लिए रोके हैं या डिकम्पोजिशन ऑफ FOOD को रोकने के लिए, that means FOOD को खराब हो-, होने से बचाने के लिए ऐड किए हैं, तो उनको हम केमिकल प्रिजर्वेटिव्स बोलते हैं, ठीक है। इन, अ, जो सब्सटेंसेस हम ऐड करते हैं इनको दो में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो वो जिसमें आपके आते हैं sugar, salt, spices, vinegar and alcohol, इनको क्लास वन प्रिजर्वेटिव्स बोला जाता है एंड ये सेफ होते हैं कंजम्पशन के लिए। सेकेंड ग्रुप हो गया आपके क्लास टू प्रिजर्वेटिव, उसमें आगे benzoic acid, sulphur dioxide, nitrate and nitrates and a variety of neutralisers वगैरह। ये सारी चीज़ें जो है ऑल्दो सेफ है लेकिन ये कुछ अमाउंट में ही डालने होते हैं जो आपकी बॉडी के लिए ठीक रहेगा, मतलब ये रेगुलेशन करनी होती है। तो अथॉरिटीज चेक करती हैं कि ये रेगुलेटेड अमाउंट में है कि नहीं। अगर इनकी क्वांटिटी ज़्यादा होगी तो आपकी हेल्थ के लिए वो अच्छा नहीं होगा, तो वो आपके क्लास टू प्रिजर्वेटिव्स होते हैं। और जो आपके लिए सेफ होते हैं वो कौन से हैं, क्लास वन। तो ये कुछ FOOD एडिटिव्स हैं एंड उनके एग्जाम्पल्स हैं। अगर आपके पास टाइम है तो देख सकते हो, एक बार देखने में कुछ जाता नहीं है, ठीक है। अभी तो एग्जाम का डेट भी नहीं आया, that means you have time. तो ये जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं ये भी आप, अ, चाहो तो आप देख सकते हो। मेरा काम था इंक्लूड करना है ना आपको एग्जाम्पल्स वगैरह बताना। तो कभी-कभी क्या होता है अगर आपको एडिटिव का एग्जाम्पल आ गया नाम लिखने को तो क्या लिखोगे वहाँ पे, तो अगर चाहो तो याद कर सकते हो, अगर बर्डन लग रहा है तो छोड़ देना। एक हो आपका FOOD इरेडिएशन। इसमें क्या करते हैं, स्टेरिलाइजिंग टेक्निक है FOOD को स्टेरिलाइज करने की। FOOD को हम एक्सपोज करते हैं high energy rays called gamma rays से, ठीक है। उससे क्या होता है, उनका जो बैक्टीरिया, फंगाई, इंसेक्ट्स वगैरह है वो मर जाते हैं, ठीक है। और उनकी जो राइपनिंग है, जैसे फ्रूट डिले करने के लिए फ्रूट राइपनिंग वहाँ पे यूज होता है कि फ्रूट आपका कितनी जल्दी खराब होगा उस टाइम को थोड़ा बढ़ाने के लिए आप क्या करते हो, FOOD इरेडिएशन यूज करते हो। ये हमने पास्चराइजेशन टेक्निक में यूज किया है या स्टेरिलाइज करने के लिए पेरिशेबल फूड्स को such as meat, fish and fruits and extending their storage lives for longer periods. इसको यूज कर सकते हैं for sprout inhibition in onions और पोटैटोज ऑल्सो। तो स्प्राउट इनहिबिशन क्या होता है, आपने देखा होगा अनियन अगर खराब जैसा होने लग जाए तो उसमें थोड़ा घास जैसी उग जाती है, ग्रास जैसी। एंड जो आपके पोटैटोज हैं उस पर भी देखोगे अगर आप ऐसे ऐसे करके वो येलो सी घास उगना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो उस चीज़ को भी रोकता है आपका FOOD इरेडिएशन। तो ये जो टेक्निक है, ठीक है, इसको हम स्टेरिलाइजेशन टेक्निक बोलते हैं, ये मैंने आपको कहा। तो ये आप रूम टेम्परेचर पे भी यूज कर सकते हो, इसीलिए इसको कोल्ड स्टेरिलाइजेशन प्रोसेस भी बोला जाता है। That means आपको ज़्यादा हाई टेम्परेचर की ज़रूरत नहीं है, आप एक नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे भी टेक्निक यूज़ कर सकते हो। तो इरेडिएशन का एक बेनिफिट क्या है कि ये पैकेजिंग एक बार कंप्लीट हो जाए और FOOD पैकेज जो है वो सील हो जाए, उसके बाद भी आप ये रेज को यूज़ कर सकते हो, क्योंकि वो गामा रेज होती है, that means वो आपके जो भी FOOD जिसमें भी सील किया होगा उसके अंदर ट्रैवल कर सकेगी वो रेज, तो वहाँ से भी करके आप उसको प्रोटेक्ट कर सकते हो। तो major benefit of irradiation is that it can occur after the food is packaged and sealed, ये याद रख लेना।
तो इसमें अब ये दो नाम याद रखना, कोबाल्ट 60 और सीजियम 137 या इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूसिंग मशीन्स जो हैं वो प्रिंसिपल सोर्सेज हैं आयनाइज करने के लिए रेडिएशंस को जो यूज होती है फूड रेडिएशन रेडिएशन में, ठीक है। तो ये यहाँ पे कंप्लीट होता है आपका फूड प्रोसेसिंग वाला ये यूनिट। इसमें और कुछ टॉपिक्स होंगे जिसमें हम थोड़ी ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह डिस्कस करेंगे, कौन सी है इंडिया में इन चीज़ों के लिए। तो वो छोटा ही वीडियो होगा, वो मैं कल अपलोड करूंगी। Till the time I upload next video, bye bye, take care, have a great day.